कृषि उपज से आत्मनिर्भरता।
इन्वेस्टमेंट छोटे शहरों में भी आए।
आय को दुगना करने में सक्षम है।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत Vichar-Vimarsh में। मैं हूं मुकुल शर्मा। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को Vichar-Vimarsh टीम की ओर से नववर्ष की असीम शुभकामनाएं। हम सभी जानते हैं नया साल अब शुरू हो रहा है, लेकिन इस साल में हम उम्मीद यही करते हैं कि नया साल फूलों की तरह आपके जीवन में महकता रहे। जो खुशबू है फूलों की वो साल भर आपके जीवन में रहे। लेकिन ये खुशबू अगर हमारे किसानों के जीवन की बात की जाए, यानी उनकी आर्थिक क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ भी आ सकती है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी यही कि जो हमारे किसान हैं फूलों की तरफ जो ध्यान दे रहे हैं और ज़्यादा ध्यान दें, तभी फूलों के ज़रिए और ज़्यादा हमारे किसान जो हैं वो फल सकेंगे। लेकिन किस तरीके से जो किसान हैं वो और ज़्यादा जुड़ेंगे आने वाले समय में, इस पर आज खासतौर से हमारा जो Vichar-Vimarsh कार्यक्रम है आपको उसमें हम जानकारी देंगे कि कैसे जो किसान हैं फूलों के ज़रिए अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। और जो नया साल ना सिर्फ शुरू हो रहा है बल्कि इस साल के साथ साथ हम उम्मीद यही करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो किसान हैं वो फूलों की खेती से भी जुड़ेंगे। लेकिन कई सवाल जो हैं किसानों के सामने होते हैं, हमारे सामने भी कई सवाल हैं, उनके भी आज हम यहाँ जवाब तलाशेंगे और उसके लिए कई खास मेहमान हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं, उनसे हम आपका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पुष्पेंद्र आर्य जी, आप संयुक्त निदेशक हैं राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड कृषि मंत्रालय में। आपको बता दें हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर एस एस सिंधु जी, आप अध्यक्ष हैं पुष्प विज्ञान संभाग भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में। इसके साथ ही आपको बता दें हमारे साथ डॉक्टर अलका जी, अलका सिंह जी जुड़ी हैं गुजरात से, नवसारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से, जहां से अलका जी हमारे साथ मौजूद हैं। जानेंगे इनसे भी कि किस तरह की संभावनाएं ये वहां पर देखती हैं और क्या किसानों का जो रुझान है वो निकलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन सबसे पहले आइए जान लेते हैं अभी क्योंकि जो सर्दियां हैं चल रही हैं और ऐसे समय में जो हमारे किसान हैं कौन से ऐसे फूल हैं जिनकी बागवानी कर सकते हैं, किस तरह की देखभाल उन्हें करनी होगी। आइए पहले नजर डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
वर्तमान परिवेश में परंपरागत कृषि में बदलाव करते हुए सुगंधीय पौधों की ओर भी काफी ध्यान दिया जा रहा है। फूलों की खेती करके जहां एक ओर किसानों की आय दुगनी करने का लक्ष्य साकार हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ फसल विविधीकरण को भी नई दिशा मिल रही है। इस परिप्रेक्ष्य में फूलों की खुशबू युक्त खेती किसानों के लिए काफी लाभकारी साबित हो रही है। वैसे भी सर्दी के मौसम को फूलों की खेती के लिए सबसे अच्छा समय माना जाता है।
अक्टूबर से फरवरी के बीच का समय फूल व्यवसाय के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। हालांकि इस समय किसान खेतों में कई तरह के फूलों की रोपाई कर चुके हैं, लेकिन अभी भी कुछ देरी से लगने वाली फसलें हैं जिनकी खेती किसान कर सकते हैं। यानी इस समय कई तरह के फूल लगाए जा सकते हैं। गुलाब और गेंदे की कुछ किस्मों को इस समय लगाया जा सकता है। सर्दियों के मौसम में जो फूल होते हैं उनमें dahlia, gazania, petunia, ice flower, begonia torenia, pansy, gloxinia और स्टॉक सिंड्रेला आदि शामिल हैं। वैसे तो फूलों की खेती खुले में की जा सकती है, लेकिन बेहतर व्यवसायिक खेती के लिए पॉली हाउस या ग्रीन हाउस में फूल लगाना बेहतर रहता है। फूलों की खेती मुख्य रूप से हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश, असम, मिजोरम, ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में होती रही है। लेकिन तमिलनाडु, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल भी फूलों की खेती में अच्छा कर रहे हैं। छोटे और सीमांत किसानों के लिए तो फूलों की खेती बेहतर विकल्प साबित हो सकती है, क्योंकि कम जमीन में ही फूलों की खेती से अच्छी खासी कमाई हो जाती है। नर्सरी के तौर पर भी फूलों का कारोबार किया जा सकता है। युवा किसान अगर फूलों की खेती करना चाहते हैं तो उनके लिए प्रशिक्षण का पूरा इंतजाम है। कुल मिलाकर खाद्यान्न फसलों की तुलना अगर फूलों की खेती से की जाए तो फूलों की खेती आमदनी का अच्छा जरिया साबित होती है।
तो जाना आपने इस रिपोर्ट के जरिए कैसे फूलों की खेती करके जो किसान हैं उन्हें अच्छा मुनाफा मिल सकता है और फूलों के जरिए किसान जो हैं और ज़्यादा फल भी सकते हैं। इस बारे में क्योंकि और ज़्यादा जानकारी जो है, जैसा हमने आपके विशेषज्ञ जो है उनसे परिचय आपका कराया था, यहाँ डॉक्टर सिंधु सबसे पहले आपके पास मैं आना चाहूँगा। जब हम फूलों की बात करते हैं, किस तरीके से अभी तक जो हमारे किसान हैं, देश की भी अगर हम पूरी बात करें, कितने किसान फूलों की खेती से आज के समय में जुड़े हुए हैं?
जितने भी हम व्यावसायिक फूलों का उत्पादन करते हैं, बाजार में बेचते हैं, उससे जो भी हम पैसा कमाते हैं उसको हम एक नकदी के तौर पे देखते हैं, जिसमें बहुत सारे किसान जुड़े हुए हैं।
जी।
और यदि हम चर्चा करें तो ये देखिए कि बहुत सारे जो हमारे राज्य हैं, खास करके तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्रा, महाराष्ट्र, यहाँ तक कि हम छोटे-छोटे राज्य, यहाँ तक कि हम हरियाणा की भी बात करें, वो भी हमारे एक जो है कि हमारे एक मैप पर है।
हम्म। जी। उभरते हुए राज्यों में से हम कह सकते हैं जहाँ काफ़ी फूलों के किसान नजर आते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
बारे में आगे भी आपसे मैं यहाँ जानकारी लूँगा। यहाँ पुष्पनारायण जी आपसे हम जानना चाहेंगे, क्योंकि सरकार के प्रयास लगातार यही रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा किसानों को मिल सके, और फूलों की खेती की जब हम बात करते हैं तो ना सिर्फ जो खुशबू या जो सुगंध उनमें उनके ज़रिए आती है, उसके ज़रिए एक कोशिश प्रयास ये भी है कि आर्थिक रूप से भी वो उतनी ही सुगंध जो है, अपनी महक जो है वो किसान के जीवन में भी फैला सकें। क्या कुछ सरकार हमारे जो फूलों के किसान हैं उनके लिए करती है अभी तक?
मुकुल जी, अगर व्यावसायिक तौर पर बात करें हम फूलों की खेती की, तो इसमें मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इसकी अगर सबसे पहले पहल की गई थी भारतवर्ष में, तो वो राष्ट्रीय बागवानी राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के द्वारा ही एक स्कीम के माध्यम से किया गया था, जिसमें व्यावसायिक तौर पर फूलों की खेती करने के लिए संरक्षित खेती को किस तरह से हम की करें, किसान भाई करें, उसके लिए एक योजना क्रियान्वित की गई थी। और उसमें उसी योजना के अंतर्गत ये जो मैं बात बता रहा हूँ आपको, ये उन्नीस सौ चौरानवे पचानवे की बात बता रहा हूँ, जब इस योजना के माध्यम से बहुत सारे किसानों को इसमें आकर्षित किया गया था।
जी।
और इसका एक सबसे बड़ा जो लाभ हुआ वो ये हुआ कि कौन-कौन से क्षेत्र ये फूलों की खेती के लिए उपयुक्त हैं, वो एक बात हमारे सामने आई। उसमें जैसे दक्षिण क्षेत्र हैं और पूर्व पश्चिमी क्षेत्र हैं, उसमें जैसे कर्नाटका, तमिलनाडु और पूना और महाराष्ट्र के क्षेत्र हैं, वहाँ पे इस तरह के लोगों ने प्रयास किए और कुछ उसमें सफल कहानियाँ भी उसमें बनी।
जी। बिल्कुल।
उसके बाद राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड ने अपनी कुछ अपनी योजनाओं में कुछ बदलाव करके उसको बैक एंडेड सब्सिडी के रूप में अपनी स्कीम बनाई है।
जी।
और उसी स्कीम के अंतर्गत आज वो स्कीम, जो स्कीम योजना है राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की, वो इतनी आकर्ष आकर्षित कर रही है किसानों को कि उसमें बहुत सारे प्रस्ताव हम लोगों को आ रहे हैं और उसमें हमारे किसान भाई बहुत उत्सुकता दिखा रहे हैं।
हम्म। जी। जी बिल्कुल, काफ़ी उत्सुकता जो है सीधे तौर पर किसानों की वो नज़र आती है, क्योंकि मुनाफा जो है यहाँ अब किसानों को ज़्यादा नज़र आने लगा है। डॉक्टर सिंधु, अगर देखा जाए एक वक्त वो भी था, क्योंकि जब हम बात करते हैं बदलाव हर क्षेत्र में हमने देखा है, जब हमारे जो किसान हैं या तो गुलाब या गेंदे की खेती करते थे वो भी खुले हुए क्षेत्र में, लेकिन अब हम देख सकते हैं कि जो तकनीक है लगातार वो बदली है, उन्नत अलग-अलग प्रजातियां जो हैं फूलों की वो हमारे किसानों के पास है, और उसके साथ साथ अब तकनीकी जो विकास हुआ है उसके बाद हम मान सकते हैं किसान का ज़्यादा जुड़ाव हुआ है फूलों से।
हाँ, तकनीकी विकास और मांग को देखते हुए, जैसा कि अलका जी ने भी अभी बताया था कि गुजरात में ऑर्किड की खेती हो रही है, इसी वजह से हमारे हरियाणा के यदि हम आपको एग्जांपल दें तो यहाँ पे लिलियम एक हाई वैल्यू फ्लावर है, उसकी खेती बहुत सारे किसान करते हैं और उसका जो बाज़ार है उसमें काफ़ी अच्छा दाम मिलता है।
जी। हम्म। जी।
हेलिकोनिया है, बर्ड ऑफ पैराडाइज है, ये बहुत सारे ऐसे नए नए फूल हैं जिसकी खेती बहुत सारे किसान अपनी परिस्थितियों के हिसाब से, लोकेशन स्पेसिफिक के हिसाब से उसकी खेती करके अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं।
लेकिन अब डॉक्टर सिंधु, अगर देखा जाए कई ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका ख्याल हमें रखना होगा। अब सर्दियों का मौसम भी चल रहा है, क्या कुछ विकल्प एक किसान के पास रहते हैं अगर वो शुरुआत करना चाहते हैं? देखभाल के बारे में भी आपसे हम जानेंगे, लेकिन जो किसान फूलों की खेती की शुरुआत करना चाहते हैं उनको आप क्या सलाह देना चाहेंगे यहाँ?
हाँ, देखिए कि अभी शरदकालीन मौसम में बहुत सारे ऐसे फूल हैं जो कि उगाए जाते हैं और इस समय आप देख रहे हैं कि गुलाब की खेती की जा रही है ग्रीन हाउस में, ग्लैडलस की खुले खेत में खेती की जा रही है, जरबेरा की ग्रीन हाउस में खेती कर रहे हैं, गुलदाउदी की खेती की जाती है। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे ऐसे फूल हैं जो कि आजकल फ्लावरिंग में हैं और उनकी देख रेख के लिए हमें सबसे पहले तो ये ध्यान रखना चाहिए कि पाले से इसका थोड़ा रखरखाव रखें।
हम्म।
और पाले के रखरखाव के लिए हम या तो अपने खेत में जब भी पाला पड़ने की आशंका हो तो नेक्स्ट मॉर्निंग आप सुबह सुबह उसमें हल्की इरिगेशन, हल्की उसमें सिंचाई कर दें, या फिर आप उसमें दो प्रतिशत पोटेशियम सल्फेट का आप स्प्रे कर दें तो उससे भी पाले की काफ़ी रोकथाम कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
इसके साथ साथ कुछ ऐसे माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं जैसे कि जिंक है, बोरॉन है, इनका भी आप खेत में स्प्रे करके और आप अपने जो पाला है उसको कम कर सकते हैं।
हम्म। जी।
और आप देखिए कि फरवरी के महीने में बहुत सारे त्यौहार होंगे, बहुत सारे वैलेंटाइन डे होगा, उसके वैसे तो नववर्ष पे भी फूलों की खेती की काफ़ी हमारे देश में मांग रहती है और फूलों का जो उत्पादन है काफ़ी अच्छा होता है और बहुत सारे लोग अपने खेत को इस तरह से उसको ऑर्गेनाइज करते हैं कि नववर्ष पे खास करके जनवरी के महीने से ही गुलाब का अच्छा उत्पादन हो और बाज़ार में भी उसका काफ़ी अच्छा बाज़ार भाव भी मिलता है।
हम्म। जी। जी बिल्कुल, ना सिर्फ बाज़ार भाव को हम देखें क्योंकि पूजा अर्चना में भी काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है फूलों की जब हम बात करते हैं, और त्योहारी सीज़न जो है वहाँ पे तो लगातार मांग निकलती आती है। लेकिन जैसा आपने भी शुरुआत में जिक्र किया कि कोरोना कालखंड की अगर हम बात करें, वहाँ पर थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो किसान हैं उनके सामने चुनौतियाँ कई थी, लेकिन आने वाले समय को अगर देखा जाए यहाँ डॉक्टर सिंधु, क्या किस तरीके से जो किसान हैं अब उन चुनौतियों को पार पा के आगे बढ़े और फूलों से एक बार फिर से उनका जो जुड़ाव है, जो लगाव है या एक जो रिश्ता है वो आपको नज़र आने लगा है?
हाँ, देखिए कि यदि हम पिछले वर्ष की बात करें दो हज़ार बीस बीस की, तो उस समय ज़रूर हमारा जो फ्लोरिकल्चर सेक्टर है वो काफ़ी हिट हुआ है और यदि हम लगभग एक एस्टिमेट भी निकालते हैं तो कम से कम 600 से 800 करोड़ रुपए का एक नुकसान का अनुमान लगाया गया था।
जी।
लेकिन बहुत सारे किसान कुछ इससे हटने की भी संभावनाएं आई, कुछ लोग सब्जी की तरफ चले गए, कुछ उसमें फलों की तरफ चले गए।
हम्म।
लेकिन हाल ही में हमने देखा है कि दोबारा किसान लौट करके फिर फ्लोरिकल्चर की तरफ आ रहा है और उससे उन्होंने सीख ली है।
जी। हम्म।
जितनी भी आपदाएं थी उनको एक चुनौती के तौर पे लिया और हमने भी एक नेशनल लेवल पे, राष्ट्रीय स्तर पर एक एडवाइजरी जारी की थी।
जी।
उससे भी लोगों ने कि भाई यदि हमारा फ्रेश फ्लावर, ताज़े फूल की यदि मार्केट में डिमांड नहीं है, मांग नहीं है, तो क्यों ना हम उसको बीज में परिवर्तित कर लें।
हम्म। जी।
तो ये भी काफ़ी चीज़ें किसानों ने सीखी, तो दोबारा फिर किसान उसी की तरफ लौट कर आ रहे हैं।
हम्म।
यदि
यानी आपदा को अवसर में हमारे किसान ने बदला है और ये उसका देखिए एक जीवंत उदाहरण है। कोरोना कालखंड की भी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ आर्य जी आपसे भी हम समझना चाहेंगे, जिस तरीके से हमने अभी देखा कोरोना कालखंड की अगर बात की जाए तो फूलों से हटके किसान ने जो रुख किया वो सब्जी फसलें जो हैं उनकी तरफ भी वो गए। जाहिर तौर पर बागवानी क्षेत्र के लिए काफ़ी अच्छा, और हम देखते हैं जो रकबा इसका निकलता हुआ आता है, लेकिन अब किसान जो है वापस फूलों की खेती पर लौट आए हैं और उनको उम्मीद यही है कि जिस तरीके से फूल खिल रहे हैं उनके चेहरे भी आने वाले दिनों में मुनाफे मिलेगा तो शायद ऐसे ही खिल पाएंगे और सरकार भी उसके लिए प्रयास कर रही है।
हाँ, इस क्रम में मैं बताना चाहूँगा मुकुल जी, जैसे डॉक्टर सिंधु ने अभी इसमें इशारा किया है कि ये एक वैश्विक आपदा है और इसमें किसानों ने काफ़ी हिम्मत के साथ में काम लिया है।
जी।
और राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की अगर मैं बात करूं या भारत सरकार की इस तरह की मैं बात करूं कि उन्होंने हमेशा किसान भाइयों का हौसला बढ़ाया है इसमें।
हम्म।
और हम लोग हम लोग भी अपने जो आज देश में हमारे अभी लगभग उनतीस कार्यालय हैं सभी स्टेट्स में और यूनाइटेड यूटीज़ में, तो उनके माध्यम से अपने अपने ऑफिस अपने कार्यालय के माध्यम से हमने किसान भाइयों को समय समय पे एडवाइजरी दी है, अपनी उसमें जो उसमें सलाह हो सकती है वो सलाह भी उनको समय समय पर प्रदान की गई है।
जी। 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 हम्म।
और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिन भाइयों ने हिम्मत नहीं छोड़ी वो आज एक अच्छा मुनाफा ले रहे हैं।
जी। हम्म।
अभी अगर फूलों की उसकी कीमतों की बात करें तो दिल्ली के बाज़ार में ही अभी जो फूलों की अच्छे जो दाम मिल रहे हैं उससे किसान लोग बहुत खुश भी हैं और इससे उत्साहित भी हैं कि आगे खेती को किस तरह से हम और उत्साह के साथ और अच्छे तरीके से उसको बढ़ाएंगे आगे।
जी। जी। जी बिल्कुल। और इसी में ऑर्किड की अगर बात की जाए, इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी दे रही हैं डॉक्टर अलका सिंह, किस तरीके से गुजरात क्षेत्र में जो ऑर्किड की खेती है वो अब बड़े पैमाने पर किसान करने लगे हैं। आइए देखते हैं।
ये ग्रीन हाउस आप देख सकते हैं, डेंड्रोबियम ऑर्किड्स इसमें लगाए हुए हैं और ये एक बहुत ही अच्छी क्रॉप है साउथ गुजरात कंडीशन के लिए, क्योंकि यहाँ का जो क्लाइमेट है वो वैसे ही वार्म एंड ह्यूमिड है और ये एक ऐसी क्रॉप है जिसको ह्यूमिड कंडीशंस पसंद है। और दूसरी बात ये कि इसकी शॉर्टेज है मार्केट में ऑर्किड के फ्लावर्स की, तो काफ़ी सारे फ्लावर्स थाईलैंड से इम्पोर्ट हो रहे हैं, तो जितना भी हम यहाँ पे प्रोड्यूस करेंगे वो मार्केट में उसकी खपत हो जाएगी। और इसमें तीन चार वैरायटीज अवेलेबल हैं। ये सोनिया सेवनटीन, कुछ हमारे पास white colour, off off white colour, कुछ लाइट पर्पल कलर की भी वैरायटीज़ हैं। और इस ये वैरायटी, ये जो पर्पल कलर सोनिया सेवनटीन वैरायटी है, इसकी डिमांड सबसे ज़्यादा है। और जो वाइट कलर की जो ऑर्किड है उसको टिंट भी किया जा सकता है, मतलब टिंटिंग करके उसमें डिफरेंट कलर्स भी उसमें ऐड हो जाता है। अब ऑर्किड को जब ग्रो किया जाता है उसका जो मीडिया है वो जनरल मिट्टी या इस, इस तरह का मीडिया नहीं यूज़ करते। इसमें कोकोनट हस्क, कोकोनट हस्क जैसे आप ये देख सकते हैं कि इस तरह के कोकोनट हस्क, कोकोनट के पीस को ऐसे आ, कट किया हुआ है और इसी में इसको ग्रो करते हैं। जनरल अगर आप हैबिट देखेंगे ऑर्किड की तो जंगल में, फॉरेस्ट में वो इस तरह से ट्री ट्रंक्स पे उगी रहती है, बीइंग, बीइंग एपिफाइटिक प्लांट। तो वैसी कंडीशन इसको प्रोवाइड करने की कोशिश की जाती है जिससे इसकी रूट्स को एरेशन भी मिल सके, थोड़ा मॉइस्चर भी रिटेन हो। तो इस तरह से हमने कोकोनट हस्क के पीसेस में इसको ग्रो किया हुआ है। इसमें जो न्यूट्रिशन दिया जाता है वो ऑल्टरनेट डे, एक दिन छोड़ के एक दिन हम इसमें न्यूट्रिशन दे रहे हैं। ये एक दूसरी वैरायटी है सोमार्क वाइट, थोड़ा ऑफ वाइट कलर है इसका, लाइट लेमन लुक देता है फ्रॉम the centre, बड़ी सुंदर सी वैरायटी है। और अगर हम इसको सीज़न की बात करें, मतलब जब वेडिंग टाइम चल रहा है या फिर जब कुछ ना कुछ फेस्टिवल्स हैं, तो उस वक्त इसकी एक स्पाइक की कीमत 25 से 30 रुपये मिलती है और दिस इज़ होलसेल रेट. अगर हम रिटेल रेट देखें तो काफ़ी हाई होता है। सो, मतलब मार्केट को देखते हुए ये क्रॉप एक बहुत ही अच्छी क्रॉप है फार्मर्स के लिए।
तो ना सिर्फ गुजरात बल्कि देश के कई ऐसे हिस्से हैं जहां पर बड़े पैमाने पर हमारे जो किसान हैं फूलों की खेती कर रहे हैं। और ख़ासतौर से आर्य जी अगर देखा जाए कि एक किसान के लिए जो लक्ष्य है उनकी आमदनी को दुगना करने का, उसमें फूलों की खेती जो है काफ़ी कारगर सिद्ध हो सकती है।
जी हाँ, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि देखिए जैसे डॉक्टर सिंधु ने भी इशारा किया था कि खाद्यान्न में हम पहले से ही काफ़ी आत्मनिर्भर हैं और अगर ये कहें कि हम आवश्यकता से अधिक उत्पादन अभी हम खाद्यान्न के जैसे गेहूं है या दूसरा धान है उसमें हम लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें विविधीकरण की बहुत ही आवश्यकता है।
जी। जी।
आवश्यकता नहीं बल्कि समय की मांग है ये।
मांग यही है। जी।
तो इसमें किसान भाइयों को ये समझना चाहिए कि हम आधुनिक तरीक़ों से अगर फूलों की खेती की तरफ अपना रुख करें तो उसमें किस तरह से बेहतर मुनाफा ले सकते हैं।
हम्म। जी।
और इसमें दो, मैं तो ये कहूँगा कि उसमें दोगुनी नहीं कई गुना ज़्यादा आप मुनाफा कमा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये है इसमें मुकुल जी, क्योंकि इसमें समय सीमा बड़ी कम होती है और उसमें सिर्फ आपको थोड़ा सा, क्योंकि ये पेरिशेबल नेचर ज़्यादा है फूलों का, तो उसमें थोड़ा तकनीकी उसमें ज़्यादा उसमें लगानी होती है।
जी। हम्म। जी।
लेकिन किसान भाई अगर आज के टाइम में समझदार हैं और वो पढ़े लिखे हमारे किसान भाई हैं, वो अगर इसको सब चीज़ों का ध्यान रखें तो उसमें राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड हमेशा ही उनको प्रेरित करता रहा है और अपनी योजनाओं के माध्यम से इस तरह के कार्य कार्यक्रम का आयोजन करते रहे हैं कि जिससे उनको सही मार्गदर्शन मिले और एक सही प्रशिक्षण भी समय समय पर मिलता रहे।
जी। जी, काफ़ी महत्वपूर्ण होता है प्रशिक्षण की जब हम बात करते हैं। और डॉक्टर सिंधु, हमने देखा कि कोरोना कालखंड में भी जो प्रशिक्षण है वो दिए गए, भले ही ऑनलाइन जो किसान है वो जुड़े, लेकिन सारी जानकारी उनको लगातार मुहैया कराई गई।
हाँ, वर्चुअल मोड से किसानों को जो भी हमने एडवाइजरी जारी की है, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र हैं, हमारे आईसीआर संस्थान हैं, बहुत सारी स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हैं, स्टेट हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है, नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के अलग अलग कार्यालयों में कार्यालय हर एक स्टेट में स्थित है, उनके माध्यम से उनको वर्चुअल मोड से जानकारी दी गई है।
जी। हम्म।
और अब तो क्योंकि हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे जो ज़िंदगी है वो इंसान की सामान्य होती जा रही है और दोबारा फिर लौट करके किसान अपने उसी मुकाम पे पहुंचे हैं और अपनी खेती को दोबारा चार चौगुनी और दो दुगुनी जो तरक्की है वो फिर दोबारा नज़र आ रही
जी। जी। बिल्कुल, लेकिन मुनाफे को बढ़ाने के लिए डॉक्टर सिंधु माना जाता है कि जो कट फ्लावर की हम अगर बात करते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, उसके ज़रिए हमारे जो किसान हैं उनको अच्छी आमदनी प्राप्त होती है। क्या उसमें विकल्प हैं और कैसे जो किसान हैं इसको कर सकते हैं?
है। देखिए कि अभी संरक्षित खेती की बात कर रहे थे और राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड है, उसमें काफ़ी अच्छी सब्सिडी भी देता है और राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की एक स्कीम है, वो है संरक्षित खेती से जुड़ी हुई है, सीधा उस पर फिफ्टी परसेंट की सब्सिडी है, बहुत ही काफ़ी लुक्रेटिव है।
हम्म। जी।
इसके साथ साथ एम I D H है, mission for integrated development horticulture, जो कि ये भी कृषि मंत्रालय की एक स्कीम है जो कि स्टेट लेवल पे किसानों को राज्य स्तर पर दी जाती है और उसमें बहुत सारे किसान भाई ग्रीन हाउस अपना लगाते हैं और ग्रीन हाउस में हाई वैल्यू फ्लावर्स की खेती करते हैं और यहाँ तक कि पूरे साल कर सकते हैं कि उसमें आप दो बार तीन बार उससे आप फूल ले सकते हैं और बाज़ार में आप उससे अच्छी इनकम पा सकते हैं, जो कि खाद्यान्न की जो फसलें हैं उसमें ये सब संभव नहीं हो पाता।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी। जी बिल्कुल, लेकिन खासतौर से अगर यहाँ देखा जाए पुष्पेंद्र आर्य जी, जब हम बात करते हैं किसान को आमदनी और ज़्यादा मिल सकती है, मुनाफा बढ़ सकता है, उसके साथ साथ अगर हम देखें ना सिर्फ घरेलू बाज़ार बल्कि जो निर्यात की स्थिति की जब हम बात करते हैं, जैसा अभी आपने कहा कि खाद्यान्न में तो हमारी आत्मनिर्भरता जो है वो हमें नज़र आती है, लेकिन फूलों का भी निर्यात की स्थिति की अगर हम बात करते हैं, कोरोना कालखंड में थोड़ी सी लड़खड़ाई ज़रूर, लेकिन हम मान सकते हैं अब जो समय आ रहा है उसमें काफ़ी तरक्की की संभावना यहाँ जता सकते हैं हम।
हाँ बिल्कुल मुकुल जी, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि जो योजना जो हम लोग चला रहे हैं राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के माध्यम से, इसमें जो अभी व्यावसायिक रूप से या व्यावसायिक स्तर पर जो फूलों की खेती को हम बढ़ावा दे रहे हैं, उसमें सात फूलों का हमने उसमें एक तरह से चिन्हित किए हैं, जिसमें पहला जैसे गुलाब है, दूसरा जैसे उसमें क्राइसेंथेमम गुलदाउदी जिसको बोलते हैं, तीसरा उसमें जैसे लिलियम है, उसमें एक जरबेरा है, इसी तरह से एक ऑर्किड है और एक उसमें एंथुरियम है।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म।
इस तरह से सात फूलों का हम लोगों ने चयन किया है जो एक व्यावसायिक स्तर पर जिनका अपना घरेलू मार्केट में ही नहीं बल्कि एक अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में भी जिसका अपना महत्व है।
जी। यानी इनका चयन करके हमारे जो किसान हैं ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।
जी हाँ।
और यही देखिए ना सिर्फ हम कह सकते हैं कि आपको जानकारी दी जाती है कि आप इन प्रजातियों का, इन फूलों का चयन करें, उसके लिए जो हर संभव मदद है, जो प्रयास है वो सरकार द्वारा किए जा रहे हैं, जिससे किसान जो हैं, जो मुनाफा उनको नज़र आता है दूसरी फसलों में, लेकिन फूलों की खेती अगर आप करेंगे तो यहाँ मुनाफा जो है और ज़्यादा आपको मिल सकता है। और किस तरीके का प्रबंधन आपको अपनाना होगा जो फूलों की खेती है उसको अगर आप करते हैं, या कैसे आप इसके ज़रिए अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में भी आपको हम जानकारी देंगे। लेकिन यहाँ फिलहाल रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज, कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान लाइव सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत विचार विमर्श में। आज लगातार आपको हम जानकारी दे रहे हैं फूलों की खेती के बारे में और इसके जरिए हमारे जो किसान हैं कैसे फल फूल सकते हैं, यानी उनका फ़ायदा जो है कैसे उनको और ज़्यादा मिल सकता है फूलों की खेती करके। लेकिन कभी-कभी जो फूलों की खेती हमारे किसान करते हैं कुछ समस्याएं भी उसमें आती हैं, यानी कभी रोग तो कभी कुछ कीटों का जो प्रभाव है वो हमारी उपज पर आ जाता है। वहाँ पर हमारे किसानों को क्या करना सही रहेगा इस बारे में हमारे विशेषज्ञ से जानेंगे, लेकिन पहले आइए नज़र डाल लेते हैं इस खास रिपोर्ट पर।
फूलों की खेती मुनाफे के रूप में महके, इसके लिए खेतों में पहले से लगे फूलों की देखभाल और उनमें समसामयिक कार्यों का भी किया जाना जरूरी है। ऐसा करने से न सिर्फ कीटों और रोगों से फूलों को बचा पाएंगे, बल्कि फसल की पैदावार भी अच्छी होगी, जो आपके लिए बेहतर आमदनी का जरिया साबित होगी। जिन किसानों ने गुलाब लगा रखा है, वे इस समय गुलाब के पौधों में काट छांट और गुड़ाई करें। गुड़ाई के बाद गुलाब के तने और जड़ों को धूप लगाने व कंपोस्ट देने से बसंत ऋतु में फूल अच्छे आते हैं। इस समय गुलाब के पौधों के तनों की कलम भी आसानी से लग जाती है। बाकी फूलों में जरूरत के अनुसार देसी खाद, पानी देते रहें और गुड़ाई करते रहें। सर्दी के इस मौसम में काफी हिस्सों में पाला भी पड़ता है। ऐसे में पाले से भी फूलों और पौधों का बचाव जरूरी है। देसी गुलाब में आंख बडिंग, सिंचाई और निराई गुड़ाई करते रहें। वहीं ग्लैडियोलस में फसल की आवश्यकता अनुसार सिंचाई और निराई गुड़ाई करें। मुरझाई टहनियों को निकालते रहें और बीज न बनने दें।
ग्लैडियोलस की पत्तियों पर काले धब्बे के रोग की रोकथाम के लिए शून्य दशमलव दो प्रतिशत कैप्टॉन का घोल बनाकर छिड़काव करें। फूलों में कई तरह के कीटों के लगने की आशंका भी रहती है। चौफर कीट से बचाव के लिए खेत की तैयारी के समय 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से थीमेट 10 जी या कार्बोफ्यूरॉन के ग्रैन्यूल्स मिला लें। अगर चेंपा और थ्रिप्स का प्रकोप है तो उससे बचाव के लिए शून्य दशमलव दो प्रतिशत मेटासिड फिफ्टी दवा का घोल बनाकर छिड़काव करें। लेकिन किसान इस बात का ध्यान जरूर रखें कि फसल में किसी भी तरह की दवा का उपयोग करने से पहले कृषि विशेषज्ञों की सलाह जरूर लें। नरगिस का फूल सर्दियों में उगने वाला खुशबूदार कंदीय फूल है। रजनीगंधा की अंतिम बहार की कटाई छटाई, पैकिंग और विपणन करें। किसान बाजार की मांग को देखते हुए उसके आधार पर लंबी पुष्प दंडिका या उच्च क्वालिटी गुणवत्ता के पुष्पों की पैदावार करके अपनी आय को अधिक बढ़ा सकते हैं। फूलों की खेती से अच्छी आमदनी लेने के लिए उन्नत किस्मों का चयन करें।
तो रिपोर्ट आपने देखी और जाना, क्योंकि समय के अनुसार या मौसम के अनुसार कहा जाए तो कुछ कीट हैं जो कि लगातार हमारे फूलों पर ना सिर्फ प्रभाव अपना डालते हैं। अक्सर हम सभी कहते हैं कि फूलों पर जो भंवरे हैं वो मंडरा रहे हैं, लेकिन कीटों की जब बात की जाए डॉक्टर सिंधु, किस तरीके से ये, क्योंकि किसी चुनौती से कम नहीं है, एक समस्या किसान के लिए बन जाती है जब कीटों का खतरा बढ़ने लगता है फूलों पर।
हाँ, देखिए कि ग्रीन हाउस में ज़रूर स्पाइडर माइट्स का अटैक रहता है और जिससे कि आपका जो फूल है उसकी गुणवत्ता है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है।
जी।
तो उसके लिए समय समय पर किसान भाइयों को सुझाव दिया जाता है कि वो डाइकोफोल या ओमाइट का स्प्रे करें और कभी-कभी हल्का पानी का भी स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि मकड़ी जाला बनाना बंद कर देती है और कीड़ों का जो है हम देख रेख कर सकते हैं।
हम्म।
इसके साथ साथ कुछ बीमारियां भी हैं जो कि फूलों में लग जाती हैं। यदि हम खाद्यान्न फसलों से इनकी तुलना करें तो खास करके फूलों में जो कीट हैं या बीमारियां हैं वो कंपैरेटिवली कम लगती हैं।
जी। हम्म।
लेकिन यदि हम ग्लैडुलस की बात करें तो उसमें बल्ब का जो है उसमें एक उपचार किया जाता है बेविस्टिन से। उसके बाद उसमें क्या है कि बोट्राइटिस की जो समस्या है या जो फ्यूजेरियम की जो समस्याएं हैं वो काफ़ी हद तक उसमें निदान उसका संभावना हो जाती है कि उसमें बीमारी वो नहीं लगती।
जी।
तो इस तरह से हम मतलब कुछ पोस्ट ट्रीटमेंट हैं, कुछ आफ्टर प्लांटेशन से पहले, कुछ प्लांटेशन के बाद हैं, जो समय समय पर हमें कीड़े और मकोड़ों का ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
और सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि जब मई जून जुलाई के महीने में ग्रीन हाउस अक्सर खाली होते हैं तो दो महीने के लिए अक्सर उसमें पूरी डीप प्लोइंग कर करके कीड़े और मकोड़ों की रोकथाम को भी काफ़ी हद तक उसमें कंट्रोल किया जा सकता है।
जी बिल्कुल, यानी एक वो समय होता है जब आप पहले से ही उचित प्रबंधन अपनाएंगे सही समय पर तो और ज़्यादा लाभ आपको होगा और सबसे महत्वपूर्ण यही कि जो आपकी लागत है उसमें कमी आ सकेगी। पुष्पन जी, यहाँ आपसे हम जानना चाहेंगे, जैसा आपने बताया कि समय समय पर अलग अलग जो क्रियाकलाप हैं वो किए जाते हैं, किसानों को जागरूक किया जाता है, प्रशिक्षण दिए जाते हैं। इसी कड़ी में अगर हम बात करते हैं पुष्प मेले की, फूल मेले की अगर बात की जाए, क्योंकि कोशिश यही हो रही है ज़्यादा से ज़्यादा जो किसान हैं जिस तरीके से फूल अपनी ओर हम सभी को आकर्षित करते हैं, किसान और ज़्यादा आकर्षित और जो मुनाफा इनमें छिपा हुआ है उसको भी जान पाएं।
बिल्कुल, इसमें खाली एक पुष्प मेले की बात नहीं मुकुल जी, यहाँ पे अगर हम प्रोत्साहन की बात करें तो इसमें हम लोग कई तरह के इस तरह के आयोजन कराते हैं।
जी।
मेले के अलावा भी जिस तरह से प्रशिक्षण है तो उसके लिए भी हम लोग जो उसका खर्चा आता है उसको वहन करते हैं किसान भाइयों का। अगर दूसरे प्रदेश से अब जैसे हम ये कहें कि किसी मान लीजिए किसी उत्तर प्रदेश से या किसी हरियाणा से किसान भाई हमारे कर्नाटका में वहाँ फूलों की खेती देखना चाहते हैं, जो वो वहाँ के किसान ज़्यादा अच्छे से उस काम को कर रहे हैं, तो वो एक तरह से एरिया ऑफ एक्सेलेंस कहलाता है।
जी। जी। हम्म।
तो उस एरिया में अगर वो दे, देखना चाहें, प्रशिक्षण लेना चाहें और एक लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन लेना चाहें, तो उसके लिए हम उनके पूरी उसमें जो खर्चा है वो वहन करते हैं अपनी स्कीम के अंतर्गत। तीस किसानों का इस तरह से एक प्रोग्राम बना के और उसमें या तो जो प्रदेश के जो बागवानी का जो विभाग है उसके माध्यम से या जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके माध्यम से हम लोग उनको सहयोग देते हैं।
जी।
यहाँ पे योजना के बारे में भी मुकुल जी मैं आपको थोड़ा सा उसमें संक्षेप में बताना चाहूँगा कि जो योजना में जो जैसे डॉक्टर सिंधु ने बताया है कि योजना में हम लोग 50 प्रतिशत अनुदान की राशि देते हैं और उसमें जो योजनाएं हमारी हैं, जैसे मैंने बताया था कि सात इसमें फ्ला, फ्लावर क्रॉप्स हमने कवर की हैं, तो उन सातों की सातों फ्लावर क्रॉप्स के लिए संरक्षित खेती करने के लिए हम लोग उसमें 50 प्रतिशत अनुदान का उसमें प्रावधान रखा है।
जी बिल्कुल। जी। हम्म।
और उसके लिए जो भी इसके अलावा भी जो तकनीकी जो मदद हो सकती है वो भी हम अपने जो हमारे प्रदेशों में जो कार्यालय हैं उनके माध्यम से भी हम किसानों को वो करते हैं।
जी।
और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए भी हम फार्मर्स को बुला के उनको समय समय पे जानकारी देते हैं।
जी।
तो ये जो 50 प्रतिशत अनुदान की मैं बात की है, इसमें अधिकतम जो अनुदान की राशि मुकुल जी है वो छप्पन लाख तक हम लोग देते हैं।
हम्म।
और उसमें उसके अलग अलग जैसे कंपोनेंट्स होते हैं तो उसमें उसकी जो एलिजिबल कंपोनेंट्स होते हैं उसमें उसकी जो कीमत आती है उसके आधार पर उसका छप्पन लाख अधिकतम उसमें अनुदान का प्रावधान किया जाता है।
जी बिल्कुल। जी। मिल सकता है। जी बिल्कुल। देखिए, एक हम मान सकते हैं एक बड़ी रकम किसानों के नज़रिए से अगर देखा जाए, लेकिन सरकार का प्रयास यही है ज़्यादा से ज़्यादा जो किसान हैं उनको ये सुविधाएं मिल सकें और किसान जो हैं वो भी जुड़ रहे हैं। और जैसा कि यहाँ पर आर्य जी ने हमें बताया कि क्षेत्र विशेष के लिए भी कोशिश यही की जा रही है कि वहाँ पर जिस तरह की जलवायु है उस तरह के अगर फूल का बीज जो है वो हमारे किसान लेते हैं या उसके साथ साथ उसकी खेती वो करना चाहते हैं तो वहाँ भी उनको सुविधाएँ मिलें। और बात अगर गुजरात की करें, डॉक्टर अलका लगातार हमें बता रही थी, अब आइए जानते हैं गुलदाउदी की अगर बात की जाए तो किस तरीके से इसकी खेती भी जोर शोर से की जा रही है गुजरात में, आइए देखते हैं।
अब विंटर सीजन के लिए दूसरी एक क्रॉप है क्रिजेंथेमम, ओपन फील्ड में भी अच्छी होती है और ग्रीन हाउस के लिए भी अच्छी है। ग्रीन हाउस में हमने ये थाई चेन क्वीन वैरायटी लगाई हुई है, ये ऑलमोस्ट पूरे साल ही फूल देती है। यहाँ पे साउथ गुजरात में टेम्परेचर ज़्यादा लो नहीं जाता है, लेकिन फिर भी क्रिजेंथेमम का रिस्पॉन्स अच्छा है। और ये जो टेम ये जो वैरायटी है वो थोड़ी थर्मो इनसेंसिटिव है, तो थ्रू आउट द ईयर इसमें फ्लावर्स रहते हैं। शायद मई जून में थोड़ा फूल नहीं देखने को मिलते हैं, बाकी तो ये पूरे साल फूल देती है। तो इस तरह की क्रॉप जिसमें through out the year flowers आते रहें वो एक हम फार्मर्स को एडवाइस करते हैं। और इसमें काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं क्रिजेंथेमम में जो आप अच्छे से ग्रो, नॉर्थ नॉर्थ इंडिया में तो ये गुलदाउदी बहुत ही अच्छे से ग्रो होती है और पूना जैसे लोकेशंस में भी, पर हमारे यहाँ पे साउथ गुजरात में भी की, की भी ये एक अच्छी क्रॉप है। अब जो क्रिजेंथेमम है, जो किसान भाई क्रिजेंथेमम लगा रहे हैं वो साथ में इसके इसकी नर्सरी भी लगा सकते हैं, क्योंकि क्रिजेंथेमम जो ऐसी क्रॉप है जो पॉट प्लांट के लिए भी बहुत अच्छी है। तो इसमें किसान जो है अपने गमले में लगा सकते हैं, छोटे-छोटे बैग्स में लगा सकते हैं और उसकी भी एक एक्स्ट्रा इनकम हो।
तो देखा आपने जिस तरीके से डॉक्टर अलका ने बताया कि गुलदाउदी की खेती करके भी जो किसान हैं उनको काफ़ी लाभ मिल रहा है। लेकिन डॉक्टर सिंधु, अगर हम लाभ के साथ साथ देखें, क्योंकि एक समस्या ये आती है कि खेत से बाजार तक ले जाने की जो बात है, हालांकि सरकार अपने स्तर पर प्रयास कर रही है, लेकिन किसानों को किन महत्वपूर्ण ऐसी बातें हैं जिनका ख्याल रखना होगा, या एक जो ताजगी है फूलों की, क्योंकि फूलों को देखकर हम अमूमन हम ताजगी जो है हम महसूस करते हैं, लेकिन फूलों की जो ताजगी है वो बनी रहे उसके लिए क्या करना चाहिए किसान को?
हाँ, सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे मुकुल जी ये आती है कि आप को जो फूल है वो किस अवस्था पे तोड़ना चाहिए।
जी।
यदि आप खेत में उसको खुली अवस्था पे तोड़ेंगे तो बाज़ार तक जाते जाते उसकी जो वाच लाइफ है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है।
हम्म।
तो इसलिए ज़्यादातर जो फूल हैं, जैसे कि हम गुलाब की बात करें तो उसको टाइट बड स्टेज पे हम बड को काटते हैं, पैकिंग करते हैं, बंडल बनाते हैं और मार्केट में बेचते हैं।
जी।
इसी तरह से ग्लेडुलस है, ग्लेडुलस को भी आप लोअर फ्लोरेट्स जब नीचे के एक या दो फूल अपना रंग दिखाना शुरू कर दें, इसका मतलब उसको काट लेना चाहिए।
जी।
उसको टू लीफ स्टेज पे काट लें और उसको पैक करें, मंडी में भेजें। इसी तरह से लीलियम है, लीलियम का जब उसकी बड एक बैलून की तरह नज़र आए आपको और उसमें आपको रंग नज़र आएगा कि ये लाल है, पीला है या औरंग नारंगी है, तो उस स्टेज पे उसको काट लेना चाहिए।
जी।
तो हर एक फ्लावर की हम प्रशिक्षण के दौरान भी किसान भाइयों को बताते हैं कि उसकी जो अवस्था है, जो फूल को काटने की अवस्था है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है।
अवस्था या नहीं जी।
और वो उसको मंडी तक पहुंचाने में और उसको सही दाम दिलवाने में मददगार सिद्ध होती है।
हम्म।
और जैसे कि आपके खुले खेत में बहुत सारे और भी ऐसे फूल हैं जिनको कि हम फुली ओपन स्टेज में भी काटते हैं, जैसे कि अब गेंदा है, गेंदा आप देखते हैं कि वो बिल्कुल खुला रहता है, लेकिन वैसा भी नहीं है, वो भी एक टाइट स्टेज पे उसको हार्वेस्ट करते हैं ताकि उसका जो एक वास लाइफ है, उसकी जो अपनी एक लॉन्जिविटी है फ्लावर की, वो एक बनी रहे और वो कस्टमर तक पहुंचते पहुंचते वो एक ताजगी उसकी बरकरार बनी रहे।
जी। जी। हम्म। एक ताजगी जो है बरकरार रह सके। जी बिल्कुल डॉक्टर सिंधु, लेकिन हम देखते हैं जो हमारे जागरूक किसान भी हैं सिर्फ असली खेती की तरफ अब उनका जो रुझान है वो भी नज़र आता है। फूलों की अगर हम बात करते हैं तो पहले हम देखते थे कि टमाटर के साथ जो किसान है गेंदे की जो फसल है वो ले लेते थे, लेकिन अगर ख़ासतौर से प्रमुख फसल पर अगर हम फूलों को रख रहे हैं, क्या इसके साथ विकल्प का चयन हमारे किसान कर सकते हैं?
देखिए कि फूलों के साथ बहुत सारे किसान हैं अभी भी मिक्स इंटरक्रॉपिंग के तौर पे वो खेती करते हैं।
जी।
सब्जी और फूलों का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। यदि आपने कोई भी रूट क्रॉप्स लगाई हैं, आपने गाजर लगाई है, मूली लगाई है, साथ में आप उसकी मेंढ पे आप गेंदा लगा सकते हैं, तो उसको आपको एक एडिशनल इनकम होगी और जितने भी कीड़े होंगे वो उसकी तरफ आकर्षित होंगे और वो सब्जी पे उसका कम से कम उस पे उसका प्रभाव पड़ेगा।
हम्म। प्रभाव पड़ेगा। जी।
इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे फल हैं जैसे कि पपीता है, या अर्ली स्टेज पे आपने कोई भी बगीचा लगाया है तो उसमें आप खुले खेत में जितने भी कंद वाले फूल हैं, जैसे स्पाइडर लिली की अलका जी ने बात की थी, इस तरह से बहुत सारे ऐसे बल्बस फ्लावर्स हैं, कंदिए फूल जिनको बोलते हैं, लिली है, ट्यूबरोज है, रजनीगंधा जिसको हम कहते हैं, उसकी आप उसमें अच्छी तरह से खेती कर सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरह से क्या होगा कि आपको आम के आम और गुठलियों के दाम, तो आपको जो एक मेन क्रॉप है वो भी मिलेगी, उसके साथ साथ जितना भी है एक आपको एडिशनल अतिरिक्त जो आपको लाभ होगा उससे कि जितने भी आपके रिकरिंग एक्सपेंडिचर होंगे मुख्य फसल पे, तो उसकी आप भरपाई उससे आप एडिशनल क्रॉप के तौर पे आप फूलों से कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। जी। जी, यानी कम लागत में ज़्यादा मुनाफा जो है वो आपको मिल सकता है। और ख़ासतौर से पुष्पेंद्र जी, अगर देखा जाए, जैसे आपने बताया कि 50% तक का जो अनुदान है वो किसानों को मिलता है, लेकिन जब हम संरक्षित ढांचे की बात करते हैं, क्या इसमें हमारे जो किसान हैं अगर इसकी शुरुआत करना चाहते हैं, इसके लिए किस तरह के प्रावधान रखे गए हैं?
इसमें देखिए मुकुल जी, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर किसान संरक्षित खेती के बारे में विचार करता है तो सबसे पहले उसको ज़रूरी है कि उसके बारे में कम से कम एक हफ्ते का उसको एक प्रशिक्षण लेना बहुत ज़रूरी है, जिससे वो कम से कम इतना पता उसको हो जाए कि क्या क्या उसमें चीज़ें हैं जो उसमें उसको ध्यान रखनी है खेती करने से पहले।
हम्म। जी।
तो इसमें यहाँ पर योजना के अंतर्गत ही वो सारी चीज़ें हमने पहले बल्कि एक ये आवश्यक रखा था कि आवेदन देने से पहले ही कम से कम एक हफ्ते की उसमें प्रशिक्षण लिया जाए।
हम्म।
लेकिन उसमें कुछ किसानों का हमें जैसे पता लगा, कुछ किसान भाई पहले से ही उसमें एक तरह से अच्छे से काम कर रहे हैं फूलों की खेती में और वो वैज्ञानिक तरीके से उनको सारी अपनी जानकारी है।
जी।
तो यहाँ पे अभी हमने उसको एक ऑप्शनल रखा है अपनी योजना के अंतर्गत कि किसान भाई चाहे तो एक प्रशिक्षण उसमें ले सकता है।
जी। हम्म।
उसके लिए हमने संस्थाएं भी और जहाँ जहाँ से प्रशिक्षण लेना है उसको भी हमने चिन्हित करके और उसकी एक लिस्ट बना के अपनी वेबसाइट पे उसको रखा है।
जी।
जैसे पूना के अंदर एक हॉर्टिकल्चर ट्रेनिंग सेंटर है, वो बहुत अच्छे से संरक्षित खेती के बारे में और पॉली हाउस के बारे में कि क्या उसमें किस तरह से बनाना है, क्या क्या उसमें सावधानी रखनी है, वो पानी का कैसे उसमें वो ध्यान रखना है, जो ज़मीन है उसकी जो मिट्टी है उसकी उसमें उसकी किस तरह से उसमें पहले टेस्ट कराना है और उसमें आगे उसको कल्टीवेशन के लिए, उत्पादन के लिए उसको किस तरह से जो उसका प्लांटिंग मटेरियल है जो उसको कहाँ से चयन करना है, क्या किस्म रखनी है, उसको कितने अंतराल पे उसको किस तरह से उसका रोपण करना है और कब कब उसमें जो उसकी जो कल्चर कल्चरल प्रैक्टिस जिसको हम कहते हैं उसमें कब कब क्या करना है, कीट पतंगों से कैसे उसको बचाना है और बीमारियां क्या क्या होती हैं उसका कैसे ध्यान रखना है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो ये सारी जानकारियाँ उनको पूरी उनको दी जाती हैं और उसके अनुसार फिर वो लोग सफलता के साथ में ये काम बड़े सफलता के साथ में ऐसी बहुत सारी सफल कहानियां हैं, इस सक्सेस स्टोरीज हैं जो कि हमारी मदद के बाद में राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड से मदद लेने के बाद में बहुत सफलता से उन्होंने ये काम अभी भी किसान भाई कर रहे हैं और मुनाफा कमा रहे हैं इसमें।
फूलों की खेती करते हैं। हम्म। हम्म। जी। जी बिल्कुल, ना सिर्फ मुनाफा बल्कि जो दूसरे किसान हैं उनके लिए वो प्रेरणा का स्रोत भी बन चुके हैं, एक मिसाल बन चुके हैं, क्योंकि जानकारी लेकर वो आगे बढ़े, प्रशिक्षण उन्होंने लिया और सरकार के जो प्रयास हैं फलीभूत होते नजर आए, काफ़ी फ़ायदा उनको हुआ। लेकिन अगर खासतौर से डॉक्टर सिंधु अगर देखा जाए, क्योंकि फूलों की खेती ना सिर्फ एक किसान के तौर पर हम कहें, बल्कि अगर नर्सरी की हम बात करते हैं या जैसे आपने शुरुआत में कहा जो उसका बीज बनाने की बात कही, तो ये तमाम अवसर हैं जो कि रोजगार सृजन भी कर सकते हैं, रोजगार को भी बढ़ा सकते हैं, खासतौर से युवाओं के लिए।
हाँ, किसानों के लिए देखिए बहुत सारी अपार संभावनाएं हैं। अभी स्कीम के बारे में पुष्पेंद्र आर्य जी ने बड़ा विस्तृत से जानकारी भी दी है और कोई ज़रूरी नहीं है कि हम कट फ्लावर की ही खेती करें, बहुत सारी अपार संभावनाएं, बहुत सारी अन्य गतिविधियां हैं।
जी। जी।
मैंने बीज उत्पादन की चर्चा की थी। बीज उत्पादन अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। मिडिल ईस्ट में हमारे जो भारतीय बीज हैं उसकी काफ़ी भारी मात्रा में उसकी मांग रहती है।
जी।
कंद हम हमेशा कम से कम डेढ़ सौ करोड़ रुपए के कंद हम लीलियम के हैं, ग्लैडलस के हैं, इंपोर्ट करते हैं। क्यों ना हम अपने कंद बनाएं।
हम्म।
तो इस तरह से बहुत सारे लैंडस्केपिंग से जुड़ी हुई नर्सरी की यदि हम बात करें, पोट्रे की बात करें, जो फ्रेश हमारे सीजनल फ्लावर्स हैं, मौसमी फूल हैं, उनकी नर्सरी ही हम पैदा करें तो हमारे पास ऐसी बहुत सारी सक्सेस स्टोरी हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
अभी हमारे एक किसान हैं, मैं उनका नाम भी लेना चाहूँगा, मिस्टर अमित है, वो एक डेढ़ करोड़ रुपए का सिर्फ नर्सरी के पौधे बना करके सीजन में बेचता है और उसका अपना यही काम है, सिर्फ जैसा मौसम होगा उसी टाइप के वो सीजनल की सीडलिंग तैयार करेगा और मार्केट में बेच बेच देगा, बाकी और कोई काम नहीं करेगा।
जी। जी। हम्म। जी, बिल्कुल। जी।
इसी तरह से कंद बनाने का अपना एक काम है, वो पहाड़ों पे बहुत ही अच्छी तरह से हो सकता है।
हम्म।
उत्तराखंड और हिमाचल में बहुत सारी उसकी अपार संभावनाएं हैं।
जी।
हमारे प्लेन क्षेत्र में, खास करके राजधानी क्षेत्र में टेम्परेचर क्योंकि यहाँ पे 45 और 40 के आसपास रहता है, तो कंद बहुत अच्छा नहीं बन सकता।
जी। बिल्कुल डॉक्टर सिंधु, काम नहीं बल्कि अगर हम इसको कला भी कहें तो जो हमारे वैज्ञानिक हैं वो तो पारंगत हैं इसमें, लेकिन एक किसान जो है उनके लिए किस तरीके से वो इस कला में निपुण हो सकते हैं?
देखिए, अभी चर्चा भी कर रहे थे आर्य जी कि उसकी भी ट्रेनिंग दी जाती है, तो किसानों के लिए तो ट्रेनिंग दी जाती है, लेकिन स्किल डेवलपमेंट में भी बहुत सारी अपार संभावनाएं हैं।
जी।
हमारा स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया है जो कि एग्रीकल्चर में भी काफ़ी ट्रेनिंग देता है।
जी।
हमारा पूसा संस्थान है, जो भी जहाँ भी है, जिस भी क्षेत्र में है, वो अपने किसी भी नज़दीकी डिस्ट्रिक्ट हॉर्टिकल्चर ऑफिसर से जानकारी हासिल करे, कृषि विज्ञान केंद्र से, स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से, और जिसमें उसका इंटरेस्ट है, जिसमें उसकी रुचि है, उसमें अपनी उस कला का एक अपना वो विकास करे और उसी क्षेत्र में वो काम करे।
हम्म। हम्म। जी। विकास हम कर सकें। जी। जी बिल्कुल, कौशल को निखारने की बात कही जाती है या कृषि कौशल की हम बात करें तो वहाँ भी असीम संभावनाएं नज़र आती हैं। और साथ ही पुष्पेंद्र जी, अगर हम खासतौर से बात करते हैं प्रसंस्करण क्षेत्र की, क्योंकि अब फूलों के ज़रिए भी हम देखते हैं, क्योंकि हमारे जो किसान हैं उनका दायरा सीमित नहीं रहा है, वहाँ भी संभावनाएं उन्हें नज़र आती हैं, जानकारी मुहैया कराई जाती है सरकार द्वारा। वहाँ आप किस तरह की संभावनाएँ देखते हैं जो बाकी किसान हैं उन्हें अगर इस दिशा में आगे बढ़ना है तो?
एक चीज़ जो मैं शायद हम लोग अभी उसको छोड़ रहे हैं मुकुल जी, इसमें किसान, हम बात कर रहे हैं किसानों की, खाली एक में इसमें किसानों की ही बात नहीं है, जो हमारे पढ़े लिखे युवा हैं उनको हम कौशल उनका बढ़ाने के लिए और ख़ासतौर से जो कृषि के क्षेत्र में जिन्होंने अपना एजुकेशन ली है, इसमें शिक्षा ली है, उनके लिए एक बहुत अच्छा व्यवसाय ये निकल के आ रहा है, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा क्षेत्र है उनके लिए आगे बढ़ने के लिए और आमदनी कमाने करने के लिए, बजाय कि एक रोज़गार, ये कि स्वरोज़गार के रूप में एक बहुत अच्छा एक विकसित हो रहा है ये।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि हमारे जो युवा हैं उनको आगे आना चाहिए और इस इस क्षेत्र में उनको अपना योगदान करना चाहिए, क्योंकि इसमें राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड हर तरह हर तरह से हर क्षेत्र में किसानों को नहीं युवाओं को भी उसमें मदद कर रहा है।
जी। जी। जी।
अगर हम नर्सरी की ही बात करें मुकुल जी, तो नर्सरी में हम लोगों ने अभी एक इस तरह की योजना भी हम लोग चला रहे हैं जिसमें जो भाई या जो अपना युवा कोई अपनी नर्सरी बनाना चाहे, जिसमें अगर क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल की बात करें जिसकी सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है, तो वो तैयार करने के लिए उसको पहले उसको एक सर्टिफाई सर्टिफिकेशन कराना होगा।
हम्म। जी। हम्म।
उसमें एक्रेडिटेशन जो हम रेटिंग कहते हैं, वो एक रेटिंग अगर कराए तो उसका एक अपना उसमें पता लगेगा कि भाई वो किस स्तर का अपना प्लांटिंग मटेरियल तैयार कर रहा है।
जी।
तो उसके लिए हमने एक अलग योजना बनाई है जिसमें एक विशेषज्ञों की टीम हम भेजते हैं और जो नर्सरी बनाई है जिसने किसान ने या जिसने नर्सरी मैन ने या युवा ने, उसको हम एक्रेडिटेट करा के उसकी रेटिंग देते हैं, उसको सर्टिफिकेट प्रदान करते हैं।
हम्म। जी।
वो दो साल के लिए एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। दो साल के बाद फिर उसको अगर उसमें कुछ उसका ग्रेडिंग नीचे है या रेटिंग उसकी नीचे आती है तो उसको दोबारा मौका दिया जाता है।
हम्म।
उसके बाद में विशेषज्ञ जाके, विशेषज्ञों की टीम जाके, हमारे अधिकारी जाके उसको फिर निरीक्षण करते हैं, उसकी रेटिंग अच्छी करते हैं।
यानी एक निश्चित मानक है, उन मानकों पर जांचा परखा जाता है।
तो उस बिल्कुल उसमें निश्चित मानक बनाए गए हैं।
जी।
वो मानक जो हैं उसमें सभी उसके जो क्षेत्र हैं उसमें कवर हैं।
हम्म।
जैसे आपके पास में इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, आपके पास में मदर प्लांट्स कहाँ से आए हैं, आपके पास में रूट स्टॉक कहाँ से आए हैं, बिल्कुल आपके पास में बल्ब्स कहाँ से लेकर आए हैं।
जी। जी। जो उपलब्ध संसाधन है हमारे उनके बारे में। जी।
अगर फूलों की ही हम जैसे बात करें तो उसमें आपने आपके पास क्या मदर ब्लॉक भी है या आपने नर्सरी कहाँ से तैयार की है, क्या आपके पास में उसकी रॉयल्टी लेके बाहर से प्लांटिंग मटेरियल इम्पोर्ट इम्पोर्ट किया है, तो वो सारी जानकारी उसको रखनी होती है, वो सारा डॉक्यूमेंटेशन करना होता है, उसका रिकॉर्ड बनाना होता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
और उसके लिए क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। मान लीजिए उसके पॉली हाउस की ज़रूरत है, उसके लिए नेट हाउस की ज़रूरत है, उसके लिए मिस्ट की ज़रूरत है, उसके लिए ड्रिफ्ट की ज़रूरत है, उसके लिए फोगर्स की ज़रूरत है, उसके लिए और बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जो उसमें नर्सरी के लिए हैं।
हम्म। जी। जी।
वो सारी ना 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 केवल हम उसमें योगदान करते हैं उसको एक्रेडिटेशन के लिए, अगर वो भी करना चाहे कमर्शियल स्तर पर वो बनाना चाहे अपनी नर्सरी, तो वहाँ भी हम उसको इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए भी उस पर भी 50% अनुदान की राशि हम लोग उसको उपलब्ध कराते हैं।
हम्म। मदद दे सकते हैं। जी।
तो मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि युवाओं के लिए एक स्वर्ण अवसर है, स्वर्णिम अवसर है कि वो आगे आएँ, पढ़ लिख के रोज़गार ना तलाशें, अपना स्वरोजगार बनाएं, अपनी नर्सरी नर्सरी में अपार संभावनाएं, नर्सरी के क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं।
जी बिल्कुल। स्वर्णिम अवसर मान सकते हैं। हम्म। जी बिल्कुल।
नर्सरी के लिए जो पॉली हाउस की ज़रूरत पड़ती है उस उसकी लागत थोड़ी ज़्यादा आती है, क्योंकि उसको हम फैन पैन पैड सिस्टम करके बोलते हैं। उसमें ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर उसको अच्छे से मेंटेन करते हैं, जिसमें नर्सरी मेंटेन करने के लिए, प्लांटिंग मटेरियल तैयार करने के लिए उसमें ज़रूरत पड़ती है।
जी।
उसके लिए अलग से जो कॉस्ट नॉर्म्स हैं बनाए गए हैं और उसमें जो सब्सिडी का प्रावधान है वो भी उसमें अलग से दिया गया है।
यानी हम मान सकते हैं रोजगार ढूंढना नहीं होगा बल्कि आप रोजगार मुहैया करा सकते हैं।
मुहैया करा कराते हैं हम लोग।
जी बिल्कुल, देखिए दूसरे किसानों के लिए भी काफ़ी अच्छा हम मान सकते हैं।
जी
और इसी कड़ी में अगर डॉक्टर सिंधु हम बात करते हैं जो हमारे किसान उत्पादक संगठन है, क्योंकि ये लगातार सरकार का भी फोकस रहा है कि जो किसान है, छोटी जोत लगातार होती जा रही है, तो ऐसे में अगर बड़े बाजार की तरफ हमें बढ़ना है तो क्या इस दिशा में आगे बढ़ना होगा क्लस्टर अप्रोच को लेकर?
क्लस्टर अप्रोच में मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जैसे कि भारत सरकार का भी एक मुहिम चला हुआ है कि भाई एफपीओ बनाओ।
जी। हम्म।
बहुत सारी एफपीओज हैं और दस हज़ार और एफपीओज बनाने का टारगेट भी भारत सरकार ने फिक्स किया है।
जी।
तो मैं चाहूँगा कि खास करके फ्लोरिकल्चर में भी बहुत सारी अपार संभावनाएं हैं। हमने अभी पुष्पेंद्र जी आर्य जी से भी सुना है।
हम्म। जी।
तो इसमें कुछ ऐसे पढ़े लिखे नवयुवक सामने आए और एफपीओज बनाए और एफपीओज के माध्यम से अपने फ्लोरिकल्चर के उत्पाद का निर्यात भी करें और अपना जो डोमेस्टिक मार्केट है, अपना घरेलू जो बाज़ार है, उसमें भी उनको बेचने की काफ़ी अपार संभावनाएं हैं।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल, और इसके साथ साथ पुष्पेंद्र जी अगर देखा जाए, जैसा डॉक्टर सिंधु ने भी कहा, एक ज़िला एक उत्पाद की बात करती है हमारी सरकार भी, तो क्या ऐसे में जो किसान हैं अगर ज़्यादा संख्या में एकत्र होंगे तो और ज़्यादा अपने मुनाफे को बढ़ा सकेंगे एफपीओ के ज़रिए भी?
बिल्कुल, ये एफपीओ के ज़रिए जैसे डॉक्टर सिंधु ने बताया है, इसमें सरकार की अपनी योजनाएं हैं और इस माध्यम से हम लोग भी उसमें कुछ नई योजनाएं भी लेके आ, आ रहे हैं अभी।
जी। हम्म।
जैसे क्लस्टर की बात हम करें तो उसमें हालांकि उसमें डिस्ट्रिक्ट का एक हमने लिमिटेशन या रेस्ट्रिक्शन नहीं रख रहे हैं, क्योंकि वो एक बड़े स्तर पर वो सारी चीज़ें करनी है और उसमें जो इंटरवेंशन होगा उसमें बहुत बड़े स्तर पर होगा, उसमें जो लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी है उसको इन्वॉल्व किया जाएगा।
जी। हम्म। हम्म।
तो इस तरह से एक क्लस्टर की भी एक नई स्कीम पे अभी काम चल रहा है जो राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के पास में एक नई स्कीम के तौर पे है और उसमें अभी उसकी मार्गदर्शिका और उसके लिए अभी कार्य चल रहा है।
जी। जी, यानी आने वाले समय में हम मान सकते हैं एक बड़ा बदलाव जो है वो बागवानी क्षेत्र में हमें नजर आएगा।
तो बिल्कुल जी।
फिर चाहे बात हम फूलों की खेती करते हैं या फिर बात की जाए किसान की आमदनी को दोगुना करने के लिए, कई ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको जाननी होंगी, आगे भी वो आपको हम बताएंगे। लेकिन फिलहाल विचार विमर्श में यहाँ वक्त तो चला एक और छोटे से ब्रेक का। आप बने रहिए दूरदर्शन किसान पर।
गांवों और पिछड़े क्षेत्रों में सरकारी योजनाओं की जानकारी पहुंचा। देश में कौशल और क्षमता विकास कर ग्रामीणों को सामाजिक बदलाव और विकास से जोड़ने की दूरदर्शन किसान की पहल चौपाल चर्चा देखें सोमवार से शुक्रवार सुबह नौ बजे।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत विचार विमर्श में। आज लगातार आपको हम जानकारी दे रहे हैं फूलों की खेती को लेकर किस तरीके से हमारे जो किसान हैं फूलों की खेती से जुड़कर अच्छा लाभ ले सकते हैं। और अब आइए रुक कर लेते हैं एक बार फिर डॉक्टर अलका जी का, जो गुजरात से हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, किस तरीके से और अलग अलग विकल्प का चयन करके जो हमारे किसान हैं अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। इसी कड़ी में बात अगर जरबेरा की की जाए, कितना लाभ इसके जरिए मिल सकता है, आइए देखते हैं।
अब दूसरी एक अच्छी क्रॉप है जरबेरा। यहाँ पे साउथ गुजरात में ये काफ़ी ग्रो हो रहा है और जो दिल्ली मार्केट में around more than sixty percent share जो फ्लावर्स का है वो जरबेरा का, वो साउथ गुजरात से ही आ रहा है, क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट माइल्ड है तो और ये क्रॉप इजीली यहाँ पे ग्रो हो जाता है। बहुत सिंपल है क्योंकि तीन महीने में लगाने के बाद ही इसमें प्रोडक्शन शुरू हो जाता है। So this way this crop मतलब एक एडवाइस की जाती है फार्मर्स को और काफ़ी ग्रोवर्स इसको ग्रो कर रहे हैं। लेकिन थोड़ी सी इसमें दिक्कत आती है, कुछ पेस्ट प्रॉब्लम्स आते हैं क्योंकि यहाँ पे ह्यूमिड ह्यूमिडिटी काफ़ी हाई रहती है, तो थ्रिप्स इन्फेस्टेशन और जैसे ड्राई क्लाइमेट होता है तो माइट इन्फेस्टेशन, ये दो चीज़ आते रहते हैं, तो वो उसी वक्त कंट्रोल होनी चाहिए। अगर उसी वक्त कंट्रोल हो गई तो ये क्रॉप काफ़ी रेम्यूनरेटिव है। तो ये एक क्रॉप है जो फार्मर्स यहाँ पे अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और हाईली एडवाइसेबल, फूलों की खेती में ये एक अच्छी क्रॉप है।
तो देखा आपने, जरबेरा की अगर बात की जाए, इसके ज़रिए भी अच्छा लाभ या आमदनी जो हम कह सकते हैं हमारे किसानों को मिल रही है। और उद्देश्य यही है कि मुनाफा फूलों की खेती करके हमारे किसान कैसे बढ़ा सकते हैं। और ख़ासतौर से डॉक्टर सिंधु, अगर हम बात भी करें हमारे किसानों की, तो पहले हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि आप किस क्षेत्र में हैं और फिर जलवायु के अनुसार उन अलग अलग फूलों का चयन कर रहे हैं किसान।
हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही। मैं तो ये समझता हूँ कि जलवायु और आर्थिक योजनाएं, इन दोनों चीज़ों का यदि इंटीग्रेशन करे किसान, तो ये जो हमारा प्रधानमंत्री जी द्वारा दिया गया जो एक नारा है कि doubling the farmer income, doubling नहीं, ये तो बहुत ज़्यादा मतलब कि सफल और सुदृढ़ होगा, ये
जी, एक संकल्प हम मान सकते हैं जी। hmm, यानी मुनाफा सिर्फ दोगुना नहीं चौगुना भी हो सकता है।
चौगुना भी हो सकता है।
जी।
तो यदि हम बल्बस फ्लावर्स की खेती करते हैं हिमाचल में, कार्नेशन की खेती करते हैं हिमाचल में, जरबेरा की खेती पुणे के क्षेत्र में करते हैं, और जितनी भी आर्थिक योजनाएं हैं भारत सरकार की, चाहे वो नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड की हो या स्टेट मिशन जो हमारा एनएचएम का है उसके माध्यम से हो, तो इसमें बहुत ज़्यादा हमें उत्पादन मिलेगा और क्वालिटी प्रोडक्शन मिलेगा, गुणवत्ता बहुत ही महत्वपूर्ण होगी।
जी, हम्म, जी, गुणवत्ता भी काफ़ी महत्वपूर्ण है।
और आप एक सीजन में, एक वर्ष में आप दो क्रॉप तीन क्रॉप ले सकते हैं, जबकि आप उत्तरी क्षेत्र में यदि आप उसी फसल को तो एक ही सीजन में ग्रो करोगे।
जी जी बिल्कुल। यानी विविधीकरण पर भी हमें जोर देना होगा। जैसा पुष्पेंद्र जी ने हमें बताया था कि लगातार योजनाएं चल रही हैं जिसका लाभ किसानों को मिल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को इनका लाभ लेना भी चाहिए। लेकिन पुष्पेंद्र जी, कैसे जो नया किसान है वो इन योजना से जुड़ सकता है या इसके लिए आवेदन कर सकता है, कौन सी प्रमुख योजना है?
जो इसमें प्रमुख योजना है मुकुल जी, उसमें उसको हम कहते हैं वाणिज्यिक बागवानी विकास योजना, डेवलपमेंट ऑफ कमर्शियल हॉर्टिकल्चर।
जी।
ये योजना स्टेट हॉर्टिकल्चर मिशन और राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड दोनों स्तर पर चल रही है।
जी।
और फ़र्क सिर्फ इतना है कि राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड 2500 स्क्वायर मीटर से बड़ा जो पॉली हाउस बनाएंगे किसान भाई, उसके लिए अनुदान उपलब्ध करा रहा है, जबकि state horticulture mission state wise जो प्रोग्राम चल रहे हैं उसमें उसके नीचे के जो आवेदन आते हैं वो उसमें परियोजना के लिए, उसके लिए अनुदान राशि उपलब्ध कराते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इसमें थोड़ा सा संक्षेप में मैं आपको बताना चाहूँगा, किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि उसके लिए आवेदन कुछ हमारे पास में जो आई थी लोगों से कि इसको थोड़ा जटिल बनाया है योजना को, तो उसको हमने सरलीकरण किया है, इसका इसको सिंप्लीफाई किया है इसको प्रोसीजर को।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
तो उस क्रम में मैं थोड़ा सा संक्षेप में बता बताऊंगा कैसे आवेदन करें।
हम्म।
ऑनलाइन पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा किसान भाई को, उसमें या तो पैन कार्ड या तो अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड या कोई भी इस तरह का जो आइडेंटिटी प्रूफ है उसके माध्यम से अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा लॉगिन करके, और एप्लीकेशन ऑनलाइन राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड को भेजनी होगी।
जी। हम्म।
उसमें जो उसके लिए जो ज़रूरी जो कागजात हैं उनको भी स्कैन करके वो हमें भेज सकते हैं।
जी बिल्कुल।
तो उस आवेदन के आधार पे ही हम लोग उसको फिर आगे निरीक्षण उसका करके, एग्जामिन करके उसको उसमें एक इन प्रिंसिपल अप्रूवल हम लोग किसान को, किसान भाइयों को प्रदान करते हैं।
जी।
तो लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि या तो किसान भाई के पास अपनी ज़मीन है, अपनी भूमि है उतनी जिस, जिसके लिए वो संरक्षित खेती कर सकते हैं, या फिर वो एक लीज पे रजिस्टर्ड लीज करा के उस ज़मीन को किसी दूसरे से ले सकते हैं।
हम्म।
कम से कम दस साल से ज़्यादा की उसके लिए लीज होनी चाहिए, तो दस साल से कम लीज उसके लिए स्वीकार्य नहीं है।
जी बिल्कुल। हम्म। जी।
तो ये एक ध्यान रखने वाली बात है जो मैं यहाँ इस स्तर पर बताना चाहूँगा।
जी।
उसमें आवेदन करने के लिए ये ध्यान रखना है कि जो क्रॉप हमने चिन्हित करी है उन्हीं क्रॉप के लिए अप्लाई करना है। जो सात क्रॉप फ्लावर्स की मैंने बताई हैं कट फ्लावर्स के लिए, उनके लिए आवेदन कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
उसके लिए अगर और कोई तकनीकी जानकारी है तो उसके लिए भी हमारे कार्यालय में उपनिदेशक या उसके बागवानी अधिकारी के स्तर के अधिकारी उपलब्ध हैं, वो उनको समय समय पर जानकारी दे सकते हैं या उनका हर संभव मदद उनको प्रदान की जाती है।
यानी हर संभव मदद जो है वो की जाएगी। जी।
किस तरह से आवेदन करना है, किस तरह से उनको एप्लीकेशन के साथ में क्या क्या जो ज़रूरी कागजात हैं, दस्तावेज हैं, उनको भेजने हैं और क्या उसके लिए एप्लीकेशन फ़ीस देनी है,
जी। यानी जो पेचीदगी होती थी और किसानों की अक्सर ये जी।
वो सारा इतना सरल कर दिया गया आज के समय में कि उसमें आपको हैरानी होगी सुन के कि इतना अच्छा उसका रिस्पॉन्स हमें अभी मिल रहा है, और ख़ासतौर से कोविड के समय पे कि हमें अभी इस साल में, इस वर्ष में ही हमें इतनी एप्लीकेशंस आई हैं।
बिल्कुल। जी। जी, साल 2020 की अगर बात की जाए यानी।
बिल्कुल सो ये ये तो अब नया साल शुरू हो चुका है, साल 2020 की अगर हम बात करें तो 2020 में हमारे पास में 1000 से ज़्यादा एप्लीकेशन आ चुकी है, जिसके अंदर शायद पचास प्रतिशत हमारे पास संरक्षित खेती के लिए ही आवेदन है।
जी।
ये आवेदन आवेदन तो उससे ज़्यादा आ चुके हैं, ये वो आवेदन है जिनको हम स्वीकार कर चुके हैं।
जी बिल्कुल, ये जी, तो यानी लगातार किसानों का रुझान जो है वो बढ़ रहा है फूलों की खेती की तरफ।
तो अब उसमें बढ़ता जा रहा है और उसमें लोग इसमें अपने आप को, मैं तो ये कहूँगा कि अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं लोग, और एक अच्छी आमदनी का उसमें वो कर रहे हैं।
जी। चलिए बिल्कुल, यहाँ पुष्पेंद्र जी अंतिम टिप्पणी आपसे भी यहाँ लेना चाहूँगा और आने वाले समय की अगर बात की जाए किस तरीके से एक बड़ा बदलाव जो है वो नजर आएगा भविष्य में?
बिल्कुल, मैं यहीं पे इसी क्रम में ये भी बताना चाहूँगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो अभी उद्घोषणा की थी पिछले साल में कि जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड्स की एक एक लाख करोड़ का जो योजना एक आई है, उसमें उसके में बहुत अच्छे अवसर किसान भाइयों को मिलने जा रहे हैं।
जी। जी, कृषि अवसंरचना कोष, हम्म।
खाली किसान भाइयों को नहीं, मैं तो ये कहूँगा कि हमारे जो नवयुवक हैं, युवा हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा अवसर है। उसमें राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्कीम के अंतर्गत भी उसमें जो कृषि कटाई के उपरांत जो संसाधन करने हैं उसमें वो जाके उसमें अपना प्रोजेक्ट लगा सकते हैं, उसमें
जी। जी। यानी शीतगृहों की अगर बात की जाए, दूसरी जो आवश्यकताएं उनकी पूर्ति हो पाएगी अब।
उसकी पूर्ति हो पाएगी। उसमें जो जो उसमें जो ऋण की उपलब्धता है वो तो उसमें जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं या बैंक हैं उसके माध्यम से हो ही रही है, और उसमें राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड भी उसमें एक बहुत बड़ा अपना योगदान कर रहा है।
जी। जी बिल्कुल, लगातार एक बड़ा योगदान और महत्वपूर्ण योगदान जो है।
क्यों क्योंकि चाहे क्योंकि चाहे उसमें पैक हाउस की बात हम करें, चाहे उसमें राइपनिंग चैम्बर की बात करें, या फूलों की अगर हम बात करें तो उसके लिए भी पैक हाउस की और उसके लिए जो छोटा कूल रूम या उसके लिए जो प्री कूलिंग की जरूरत पड़ती है, तो वो सारी सुविधाएं उसमें उपलब्ध की जा रही हैं।
जी। जी। चलिए, तमाम सुविधाएं हैं, समय की हमारे पास कमी है पुष्पेंद्र जी। जी, उम्मीद हमें यही कि जल्द ही तमाम सुविधाएं किसानों को मिलेंगी।
और यहाँ पे यहाँ पे इस क्रम में एक बात और मैं जोड़ना चाहूँगा कि जो जो पोली उस उसकी जो हमने बात की है पॉली हाउस की कॉस्ट की उसकी, उसमें भी उसमें भी हम लोगों ने बहुत सिंप्लीफाई किया गया है।
जी। जी, जल्दी से। जी।
और उसमें एक अभी हम बहुत जल्दी एक उसमें वो बना रहे हैं अपना वेबसाइट पे, नर्सरी के जितने भी हमारे किसान भाई हैं, नर्सरी मैन हैं, किस तरह से उनको एक अच्छा प्लांटिंग मटेरियल उपलब्ध हो पाए, उसके लिए भी एक अपना एक उस उसमें एक
जी। एक और बड़ा प्लेटफॉर्म यानी मान सकते हैं किसानों के लिए।
प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म बना रहे हैं, जिससे सभी एक जगह पे वो सारी जानकारी उपलब्ध उनको होगी।
जी। चलिए बिल्कुल, डॉक्टर सिद्धू आपसे भी अंतिम टिप्पणी लेना चाहूंगा, किन और खास बातों का ख्याल रखें किसान?
देखिए, सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं और जितना भी हमारा ये हाल ही में जो तीन बिल किसान के हित में जो पारित हुए हैं, यदि हम इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठाएं, नई कृषि नीति जो है ये सभी किसानों के हित में है, और जितनी भी सरकार की योजनाएं हैं, चाहे नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड की हैं या वो कृषि मंत्रालय की हैं, इनका फ़ायदा उठाते हुए यदि यदि किसान सामने आता है तो वो अपना एक रोज़गार ही नहीं, इसको एक बहुत बड़ा व्यवसाय का रूप दे करके और इस फ्लोरिकल्चर इंडस्ट्री को हम जितने भी यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके मुकाबले का दर्जा दे सकते हैं।
जी। नए कृषि कानून। जी। हम्म। हम्म। यानी हम मान सकते हैं अगर देखा जाए तो जो किसान है सिर्फ एक किसान नहीं बल्कि आने वाले समय में एक बड़ा व्यवसायी या उद्यमी जो है उसको एक अलग रूप में देखा जा रहा है। और नया साल अब शुरू हो चुका है, हम यही मानते हैं कि जो नया भारत है यहाँ पर कृषि क्षेत्र हमारा कुछ नया नज़र आएगा। जिस तरीके से फूल अपनी खुशबू फैला रहे हैं, हम उम्मीद यही करते हैं हमारे जो किसान हैं उनके जीवन में भी आर्थिक रूप से ये जो खुशबू है बरकरार रहे और ज़्यादा आमदनी उनको इस वर्ष हो सके। फिलहाल आप हमारे साथ जो विशेषज्ञ जुड़े डॉक्टर सिंधु, साथ ही पुष्पेंद्र आर्य जी, साथ ही डॉक्टर अलका हमारे साथ जुड़ी गुजरात से, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
तो जाना आज आपने अगर फूलों की खेती की अगर बात की जाए, फूलों से कैसे फलेंगे हमारे किसान, ये बेहतर तरीके से आपने जान लिया है। और अब एक नया वर्ष हमारे सामने है, उम्मीद करते हैं इस नए वर्ष में आप खूब आमदनी जो है वो ले सकें फूलों के ज़रिए। फूलों से जो आपका लगाव है वो बिल्कुल कम ना हो और जिस तरीके से फूल अपनी तरफ हर किसी को आकर्षित करते हैं, मुनाफा भी आपको ऐसे ही आकर्षित करता रहे और फूलों की तरह आपका चेहरा भी हमेशा यूं ही खिला रहे। फिलहाल के लिए आज विचार विमर्श में बस इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।